दोस्तों इस वीडियो में जानेंगे singham again के पहले दिन के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में और साथ ही आपको बताएंगे कि फिल्म का बजट कितना और फिल्म को कितने स्क्रीन्स में रिलीज किया गया है। तो दोस्तों इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। दोस्तों आज रोहित शेट्टी की multi starrer film Singham again release हुई है। ये फिल्म रोहित शेट्टी की कोप यूनिवर्स की पांचवी फिल्म है और 2014 में आई सिंघम रिटर्न्स की सीक्वल है। singham again में Ajay Devgn लीड रोल में नजर आए हैं। उनके अलावा इस फिल्म में करीना कपूर खान, रणवीर सिंह, अक्षय कुमार, दीपिका पादुकोण, टाइगर श्रॉफ, अर्जुन कपूर, जैकी श्रॉफ, दयानंद शेट्टी, श्वेता तिवारी, सिद्धार्थ जाधव और रवि किशन नजर आए हैं। वहीं फिल्म में सलमान खान का चुलबुल पांडे के रोल में कैमियो है। इस फिल्म को भी रोहित शेट्टी ने डायरेक्ट किया है। बात करें रनिंग टाइम की तो दोस्तों ये फिल्म 2 घंटे 24 मिनट लंबी फिल्म है। वहीं बात करें स्क्रीन काउंट की तो इस फिल्म को इंडिया में लगभग 3500 स्क्रीन के साथ रिलीज किया गया है, तो ओवरसीज में लगभग 2000 स्क्रीन के साथ रिलीज किया गया है। यानी इस फिल्म को दुनिया भर में लगभग 5500 स्क्रीन के साथ रिलीज किया गया है। बात करें बजट की तो दोस्तों इस फिल्म का टोटल बजट लगभग 370 करोड़ के आसपास बताया जा रहा है। और बात करें कलेक्शन की तो आज पोस्ट दिवाली की हॉलीडे है और आज इस फिल्म के कलेक्शन रिकॉर्ड ब्रेकिंग दिख रहे हैं। इस फिल्म का क्लैश कार्तिक आर्यन की भूल भुलैया 3 के साथ हुआ है, जिसके चलते फिल्म को बहुत ज्यादा स्क्रीन्स नहीं मिल पाए। ज्यादा स्क्रीन्स ना मिलने के कारण फिल्म की कलेक्शन भी बहुत ज्यादा नहीं रहने वाले। हालांकि singham again को भूल भुलैया 3 के मुकाबले ज्यादा स्क्रीन्स मिले हैं। singham again अपने पहले दिन में इंडियन बॉक्स ऑफिस में लगभग 36 से 40 करोड़ के रेंज में कलेक्शन करने वाली है, तो वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस में लगभग 55 से 60 करोड़ के रेंज में कलेक्शन करने वाली है। अगर फिल्म सोलो रिलीज होती तो ये फिल्म पहले दिन इंडिया में ही 60 करोड़ से ज्यादा की ओपनिंग करती। दोस्तों आपको बता दूं कि इस फिल्म की शूटिंग को मुंबई, हैदराबाद, कश्मीर और श्रीलंका में की गई है। इस फिल्म के डिजिटल राइट्स को Amazon prime video ने लगभग 130 करोड़ में खरीदा है। तो दोस्तों क्या आप इस फिल्म को देखने के लिए इंटरेस्टेड है या नहीं, कमेंट करके बताइएगा। और दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और अगर आप हमारे चैनल में नए हो तो ऐसी बॉक्स ऑफिस की कलेक्शन और फिल्मों की सभी जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन भी दबा दें ताकि हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके।